दोस्तों, ये real Upanishad book है। पिछले video पे हमने जहाँ तक पढ़ा था उसके बाद यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं। दोस्तों, real ramayan, Mahabharat, वेद पुराण, कामशास्त्र, ये सब अगर आप शुरुआत से पढ़ना चाहते हो बुक का, तो इस चैनल video के नीचे चैनल के नेम या पिक्चर पे क्लिक कीजिए या चैनल का नाम kuchalagkuchrochak को यूट्यूब पे सर्च करके प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। तो यहाँ से सन्यासी भी चार तरह के होते हैं, कुटीचर, बहुदक, हंस तथा परमहंस। इनमें से कुटीचर तो अपने पुत्र आदि के घरों से भिक्षा लेते हुए आत्मचिंतन करते हैं। बहुदक, त्रिदंड, कमंडलु, शिक्य, पक्ष, जल पवित्र पात्र, पादुका, आसन, शिखा, कोपिन तथा वेश को धारण करने वाले सचरित्र ब्राह्मणों के घरों से भिक्षा लेते हैं। भिक्षा लेते हुए आत्मध्यान में रत रहते हैं। हंस एकदंड धारी, शिखाहीन, यज्ञोप मतलब जनेऊ वाले, शिवक्यम शिव के कमंडलधारी, गांव में केवल एक रात ठहरने वाले, शहर व तीर्थों में पांच रात टिकने वाले, एक दो या तीन रात कृच्छ चंद्रायन आदि करने वाले, आत्मतत्व चिंतन में लगे रहते हैं। परमहंस दंडहीन, मुंडी कंथ्या व कोपिनधारी, अव्यक्त अप्रकट लिंग चिन्ह वाले, गुप्त आचरण वाले, धीर शांत मूर्ख न होने पर भी मूर्खों से प्रतीत होने वाले, त्रिदंड कमंडल, शिष्य पक्ष, जल पवित्र पात्र, पादुका, आसन, शिखा व यज्ञोपवीत का त्याग करने वाले, उजड़े घर अथवा मंदिरों में रहने वाले होते हैं। उनके लिए धर्म अधर्म सत्य असत्य कुछ नहीं, वे सब सहने वाले, सबको समान देखने वाले, मिट्टी के ढेले पत्थर व सोने को समान देखने वाले, यथालब्ध प्राप्त चारों वर्णों से भिक्षा लेने वाले, आत्मा को बंधन से मुक्त करने वाले अर्थात मोक्ष के साधक होते हैं। अब नेक्स्ट उपनिषद शुरू हो रहा है। अब श्री श्रीमद् की उत्पत्ति बताई जाती है, उसकी प्रधानता बताई जाती है। दूसरा वाक्य है, षटपद अठारह है, पच्चीस इसमें अक्षर है, पंद्रह पहले दस बाद में। सदाचार का आदि कारण मंत्र रत्न स्वरूप अनादि सिद्ध भगवान नारायण पहले ही निरूपित सिद्ध है, जो शास्त्रज्ञ आचार संपन्न देवज्ञ वैष्णव तथा डाह ईर्ष्या से रहित मंत्रों का ज्ञाता, मंत्रों में श्रद्धा रखने वाला, अच्छे मंत्रों का आश्रय लेने वाला तथा पवित्र हो, गुरु में भक्ति रखने वाला, पुराणों को जानने वाला, विशेषज्ञ हो, इन सब गुणों से जो विभूषित है उसे गुरु कहा जाता है। शास्त्रों के आर्यों को भली भांति चुनने समझने के कारण तथा सदाचार की स्थापना करने के कारण एवं उसका अपने आप भी आचरण करने के कारण ही आचार्य पद प्राप्त हो सकता है। अर्थात जो ऐसा करता है वो इसी कारण आचार्य कहलाता है। गुरु शब्द के अंदर जो गु अक्षर है उसका अर्थ है अंधकार, रू अक्षर का अर्थ है उसे रोकने वाला। अतः अज्ञान रूपी अंधकार को रोकने के कारण ही गुरु को गुरु कहा जाता है। गुरु ही परब्रह्म है, गुरु ही परम गति है, गुरु ही उत्तम विद्या है एवं गुरु ही वस्तुत सर्वोत्तम धन है। तो दोस्तों, इसीलिए शिव जी को पहले गुरु ही कहा जाता था। गुरु ही वस्तु सर्व इच्छित वस्तु है, गुरु ही परम आश्रय का स्थान है, क्योंकि वो उस परम ज्ञान का उपदेश करने वाला है। और शिव को ही कामदेव कहा जाता है, क्योंकि काम की शिक्षा भी उन्हीं से मिली थी। इसी कारण गुरु महान अंधकार का नाशक है। जो इसका एक बार भी मुंह से उच्चारण करता है वो संसार से सर्वथा मुक्त हो जाता है। उसे सभी धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष नामक पुरुषार्थ की प्राप्ति हो जाती है। वो फिर कदापि कभी भी इस संसार में नहीं आया। सर्वथा मुक्त हो जाते हैं, उसे कभी धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष नामक पुरुषार्थ की प्राप्ति हो जाती है। वो फिर कदापि इस संसार में नहीं आया करता। ये निश्चित सिद्धांत है, एकदम सत्य बात है। जो इसे ठीक प्रकार समझता है, इस पर श्रद्धा करता है, उसे ही ये लाभ प्राप्त होते हैं। मेरे अंग, वाणी, प्राण, आँख, कान, बल और सब इंद्रियां पुष्ट बने। ये सब उपनिषदों में वर्णित ब्रह्म ही है। मैं ब्रह्म से अपने को दूर ना करूं और ब्रह्म मुझे अपने से दूर ना करे। ब्रह्म मुझसे दूर ना हो और मैं ब्रह्म से दूर ना हूँ। आत्मा से प्रीति रखने वाले मनुष्यों के लिए जो धर्म उपनिषदों में बताए गए हैं वे मेरे भीतर हो, मेरे भीतर हो। ओम शांति। ज्ञानहीन ज्ञानहीन के लिए दूषण रूप प्रतीत होगा और ज्ञान नेत्र रखने वाले को भूषण स्वरूप है। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र चार वर्ण कहे गए हैं, जिनमें ब्राह्मण प्रधान है, ऐसा वेद का वचन है और स्मृतियों में भी यही कहा गया है। यहाँ प्रश्न यह है कि ब्राह्मण कौन है? क्या वो जीव है अथवा देह है अथवा जाति है अथवा ज्ञान है अथवा कर्म है अथवा वो धार्मिकता है?
इसमें अगर सबसे पहले जीव को ब्राह्मण कहा जाए तो ये नहीं हो सकता। भूत और भविष्यकाल में अनेक शरीरों में जो जीव हुए हैं अथवा होंगे वे सब एक से ही हैं। जीव एक है और कर्मों के अनुसार अनेक देहों में उसका जन्म होता है। सब शरीरों में जीव में एकता रहती है, इसलिए जीव ब्राह्मण नहीं हो सकता। तब क्या देह ब्राह्मण है? ये भी नहीं हो सकता। चांडाल से लेकर समस्त मनुष्य के शरीर एक से पंच भौतिक होते हैं, उनमें वृद्धावस्था, मरण, धर्म अधर्म एक से ही होते हैं। ब्राह्मण गोरा, क्षत्रिय लाल, वैश्य पीला और शूद्र काला ही हो, ऐसा कोई नियम देखने में नहीं जाता, नहीं आता। और न पिता भाई आदि के शरीर की दाह क्रिया करने से पुत्र आदि को ब्रह्म हत्या आदि का दोष लगता है, इसलिए देह ब्राह्मण नहीं हो सकता। तब क्या जाति ब्राह्मण है? ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि भिन्न जाति वाले प्राणियों से भी अनेक महर्षियों की उत्पत्ति कही गई है। जैसे मृगी से श्रृंगी ऋषि, कुश से कौशिक, जम्बुक से जाम्बुक, बाम्बी से वाल्मीकि। मतलब दूसरे जाति से भी ब्राह्मण और ज्ञानी पैदा हुए हैं, ठीक है। मल्लाह की कन्या से व्यासदेव, शशक की पीठ से गौतम, उर्वशी उर्वशी वैश्या से वशिष्ठ, कलह से अगस्त्य ऋषि की उत्पत्ति कही जाती है। इस प्रकार के ऋषि बिना जाति के ही पूर्व में ज्ञानी हुए हैं, इसलिए जाति को ब्राह्मण नहीं कहा जा सकता। तो दोस्तों यहाँ पे उर्वशी वैश्या इसलिए कहा गया है क्योंकि ये द्वापर युग में लिखा गया था और द्वापर युग में औरतों को एक टाइटल दे दिया जाता था, ठीक है। उर्वशी जो अप्सरा है उसके बारे में बात हो रही है। एक्चुअली जो अप्सराएं होती है उनका काम संभोग करना ही होता है। Mahabharat में भी जब अर्जुन गए थे तब ये कहा गया है, आप मेरे Mahabharat के भी वीडियोस देख सकते हैं। तब क्या ज्ञान ब्राह्मण है? ये भी नहीं कहा जा सकता। बहुत क्षत्रिय भी परमार्थ के ज्ञाता और ज्ञानी हुए हैं, इसलिए ज्ञान से ब्राह्मण होना नहीं कहा जा सकता। तब क्या कर्म ब्राह्मण हुआ है? ये भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि सभी प्राणियों के प्रारंभ संचित और आगामी कर्मों में एक सापन दिखाई देता है और कर्मों से प्रेरित होकर ही जीव क्रिया करता है, इसलिए कर्म ब्राह्मण नहीं हो सकता। तब क्या धार्मिकता से ब्राह्मण होता है? ये भी नहीं, क्योंकि बहुत से क्षत्रिय आदि सुवर्ण का दान करते रहते हैं, इसलिए धार्मिक व्यक्ति ही ब्राह्मण नहीं हो सकते। तब ब्राह्मण किसको कहा जाए? जो आत्मा के द्वैत भाव से रहित हो, जाति गुण और क्रिया से रहित हो, छह उर्मी और छह भावों आदि सब प्रकार के दोषों से रहित हो।
सत्य ज्ञान आनंद अनंत स्वरूप स्वयं निर्विकल्प रहने वाला, अशेष कल्पों का आधार रूप, सब भूतों का अंतर्यामी, भीतर और बाहर आकाश के समान व्याप्त अखंड आनंद वाला, अप्रमेय अनुभव से ही जानने योग्य अपरोक्ष भासने वाले आत्मा का करतलगत आंवले की तरह साक्षात्कार करने वाला, कृतार्थ होकर काम राग आदि दोषों से रहित, समदम आदि से युक्त, मात्सर्य तृष्णा आर्षा मोह आदि से रहित, दंभ अहंकार आदि से चित्त को सर्वथा पृथक रखने वाला ही ब्राह्मण कहा जा सकता है। श्रुति स्मृति पुराण इतिहास का ऐसा ही अभिप्राय है। इससे भिन्न अन्य किसी प्रकार से ब्राह्मणत्व सिद्ध नहीं होता। आत्मा ही सच्चिदानंद रूप और अद्वितीय है। ऐसे ब्रह्म भाव से मनुष्य को मानना चाहिए। ये उपनिषद है। हे देव, हम कानों से कल्याण की बात सुने, आंखों से कल्याण को देखें। गरुड़ हमारा कल्याण करे, बृहस्पति हमारा कल्याण करे। ओम शांति। ये शुरुआत का एक नियम है। ओम किसी समय देवगण रुद्र लोक में जाकर भगवान रुद्र से पूछने लगा, आप कौन हैं? रुद्र ने कहा, मैं एक हूँ। मैं भूत वर्तमान और भविष्य काल में हूँ। मेरे अतिरिक्त कहीं कुछ भी नहीं है जो अंतर के भी अंतर में है, जो सब दिशाओं में प्रविष्ट है वो मैं हूँ। मैं ही नित्य और अनित्य हूँ। मैं ही व्यक्त और अव्यक्त हूँ। मैं ही ब्रह्म और परब्रह्म हूँ। पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण ऊर्ध्व अधो दिशारूप प्रतिदिशारूप पुमान अपुमान स्त्री मैं ही हूँ। मैं ही गायत्री सावित्री जगती आदि छंद रूप दक्षिणाग्नि आवाह तीनों अग्नि रूप सत्य गौ गौरी रूप ऋग यजु साम अथर्व चारों वेद रूप हूँ। मैं ही अंगिरस ज्येष्ठ श्रेष्ठ वरिष्ठ जल तेज अरण्य अक्षय खूर पुष्कर पवित्र अग्रम मध्य इस प्रकार ज्योति रूप मैं ही हूँ। मुझे सब में व्याप्त जानो। मुझे जानने वाला सब देवों को जानता है और अंगों सहित वेदों को जानता है। मैं ब्रह्म को ब्राह्मण से, गो को गो से, ब्राह्मण को ब्राह्मण से, हविष्य को हविष्य से, आयुष्य को आयुष्य से, सत्य को सत्य से, धर्म को धर्म से तृप्त करता हूँ। वे देव शंका से रुद्र को देखने लगे, उनका ध्यान करने लगे और फिर भुजाएं उठाकर इस प्रकार स्तुति करने लगे। हे रुद्र भगवान, आप ब्रह्म रूप हैं, ब्रह्मा रूप हैं, आपको नमस्कार है। आप विष्णु रूप है, आपको नमस्कार है। आप स्कंद रूप है, आपको नमस्कार है। आप इंद्र रूप, अग्नि रूप, वायु रूप, सूर्य रूप हो, आपको नमस्कार है। आप सोम रूप, आठग्रह रूप, पतिग्रह रूप, भू रूप, भोग रूप, स्वरूप, महारूप, आपको नमस्कार है। आप पृथ्वी रूप, अंतरिक्ष रूप, गो रूप, जल रूप, तेज रूप, काल रूप, यम रूप, मित्र रूप, अमित्र रूप हो, आपको नमस्कार है। आप आकाश रूप, विश्व रूप, स्थूल रूप, सूक्ष्म रूप, कृष्ण रूप, शुक्ल शुक्ल रूप, सत्य रूप, सर्वरूप हो, आपको नमस्कार है। तो जब भी किसी को इम्प्रेस करना होता था या उनसे कुछ काम लेना होता था तो उसका तारीफ किया जाता था और उनको ही सब कुछ बता दिया जाता था। ये नियम था, ये धर्म था। जैसे Mahabharat में सहदेव ने अग्नि की स्तुति स्तुति की तो अग्नि को ही सब कुछ बोल दिया। फिर सूर्य की स्तुति की, जो हमने भविष्य पुराण में पढ़ा था, तो सूर्य को ही सब कुछ बोल दिया गया। देवी की स्तुति की तो देवी को ही सब कुछ बता दिया गया। इस तरह से भूलोक आपके नीचे का भुवालोक मध्य का और स्वलोक शिरोभाग का रूप है। आप विश्वरूप में केवल ब्रह्म हो। दो या तीन अन्य प्रकार के भ्रमवश जान पड़ते हो। आप बुद्धि रूप, शांति रूप, पुष्टि रूप, हुत रूप, आहुत रूप, दंत रूप, आदित्य रूप, सर्वरूप, विश्वरूप, कृत अकृत्य रूप, पर अपर रूप, परायण रूप हो। आपने हमको सोम रूप अमृत पिला के अमृत रूप किया है। हम ज्योति रूप को प्राप्त हुए हैं और हमको ज्ञान प्राप्त हुआ है। अब शत्रु हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। आप मनुष्य के लिए अमृत स्वरूप हैं। चंद्र और सूर्य से भी प्रथम और सूक्ष्म पुरुष आप ही हैं। प्रजापति का अक्षर और अमर रूप वाला जो सूक्ष्म रूप है वही जगत का कल्याणकारी पुरुष है। वही अपने प्रभाव से गाज्य और गाज्य से भाव को, भाव से सौम्य और सौम्य से सूक्ष्म को, सूक्ष्म से वायु को, वायु से ग्रसित करता है। ऐसे महाकार्य करने वाले आपको नमस्कार है। सबके हृदय में देवताओं का, प्राणों का आपका निवास है। वे तीन मात्राएं हैं और वो उनसे परे हैं। उत्तर में उसका सिर है, दक्षिण में उसके पद है। जो उत्तर में है वो ओंकार है, और जो ओंकार है वो प्रणव है, जो प्रणव है वही सर्वव्यापी है, जो सर्वव्यापी है वही अनंत है, जो अनंत है वही तारक रूप है, जो तारक रूप है वही सूक्ष्म रूप है, जो सूक्ष्म रूप है वही शुक्ल है, जो शुक्ल है वही विद्युत रूप है, जो विद्युत है वही परब्रह्म रूप है, जो परब्रह्म है वो एक रूप है, जो एक रूप है वही रुद्र रूप है, वही ईशान रूप है, जो ईशान रूप है वही भगवान maheshwar है। अब ओंकार किस कारण से कहा जाता है? इसलिए कि उस आ, उसका उच्चारण करने में प्राणों को ऊपर खींचना पड़ता है, इसी से आपको ओंकार कहा जाता है। प्रणव कहने का कारण यह है कि उसका उच्चारण करते समय ऋग, यजु, साम, अथर्व, अंगिरस, ब्रह्मा, ब्राह्मण को प्रणाम करने में आता है, इसलिए आपका नाम प्रणव है। सर्वव्यापी किस कारण से कहा जाता है? क्योंकि जैसे तिलों में तिल व्याप्त होकर रहता है, उसी प्रकार आप शांत रूप से सब सृष्टि में व्याप्त हो रहे हो, इसी से आपको सर्वव्यापी कहा जाता है। अनंत इसलिए कहा जाता है कि इसका उच्चारण करते समय उच्च, नीच और तिर्यक कहीं भी आपका अंत देखने में नहीं आता, इसीलिए आपको अनंत कहा जाता है। तारक कहने का कारण यह है कि आप गर्भ, जन्म, व्याधि, जरा और मरण वाले संसार के महाभय से तारने वाले हैं। शुक्ल इसलिए कहा जाता है कि इससे कहने में, इसके कहने में क्रांति अथवा श्रम होता है। सूक्ष्म इसलिए कहा जाता है कि इसका उच्चारण करने में सूक्ष्म रूप युक्त होकर स्थावर आदि सबके शरीरों को अधीन करते हैं। विद्युत कहने का कारण यह है कि इसके उच्चारण से स्थूल महान तमावस्था में प्रकाश होता है। अब पर ब्रह्म कहने का कारण यह है कि पर, अपर और परायण का बड़ी बिना से ज्ञान कराते हो, इसी से पर ब्रह्म कहा जाता है। अब एक क्यों कहते हैं? इसीलिए कि सब प्राणों का भक्षण करके रजरूप से उत्पत्ति और संहार करते हो। कितने ही तीर्थों में जाते हैं, दक्षिण, पश्चिम, उत्तर, पूर्व दिशाओं में तीर्थ यात्रा करते हैं, उन सबकी यही सदगति है। सब प्राणियों के साथ एक रूप में रहने के कारण आपको एक कहते हैं। अब रुद्र इसलिए कहा जाता है कि आपके स्वरूप का ज्ञान ऋषियों को हो सकता है, अन्य सामान्यों को नहीं हो सकता। अब ईशान क्यों कहते हैं? इसीलिए कि आप ईशानी तथा जननी शक्तियों से वेदों का अधिकार में रखते हो। हम आप सूर्य को इसी प्रकार स्तुति कर, करते हैं जैसे दूध के लिए गाय को प्रसन्न करते हैं। इंद्र रूप से आप ही संसार के ईश और दिव्य दृष्टि वाले हो, इसलिए आपको ईशान कहा जाता है। अब भगवान maheshwar क्यों कहते हैं? इसलिए कि जो भक्त ज्ञान के लिए आपको भजते हैं उन पर अनुग्रह करते हो, वाणी का प्रादुर्भाव करते हो, सब भावों को त्याग, आत्म ज्ञान और योगेश्वर से अपनी महिमा में स्थित रहते हो, इससे आपको maheshwar कहा जाता है। इस प्रकार का ये रुद्र का चरित्र है। एक ही ऐसा देव सब दिशाओं में रहता है। प्रथम उसी का जन्म हुआ, वही मव्य में और वही अंत में है, वही उत्पन्न होता है और आगे भी होगा। वो प्रत्येक व्यक्ति में व्यक्त व्याप्त हो रहा है। केवल एक रुद्र ही, अन्य कोई नहीं इस लोक का नियमन करता है। सब उसी के भीतर रहते हैं और अंत में सबका लय भी उसी में होता है। विश्व का सृजन और रक्षण करने वाला वही है जो सब प्राणियों में व्याप्त हो रहा है और जिसमें सब व्याप्त हो रहा है। उस ईशान देव का ध्यान करने से ही मनुष्य को परम शांति प्राप्त हो सकती है। जब हेतुओं के मूल अज्ञान को त्याग कर और संचित कर्मों को बुद्धि से रुद्र में स्थापित करके अर्पण करके परमात्मा का ऐक्य प्राप्त होता है। जो शासक और पुराण पुरुष अपनी शक्ति से अन्य पशु प्रदान करके प्राणियों के मृत्यु से रक्षा करता है, वही आत्मज्ञानप्रद अर्ध चतुर्थ मात्रा से शांति का देने वाला और बंधनों से मुक्त करने वाला है। उस रुद्र की प्रथम मात्रा ब्रह्मा की रक्त वर्ण की है, उसका नियमित ध्यान करने से ब्रह्म पद की प्राप्ति होती है। दूसरी मात्रा विष्णु की कृष्ण वर्ण की है, उसका सदैव ध्यान करने वाले वैष्णव पद को पाते हैं। जो तीसरी मात्रा है वो ईशान देव की पीले रंग की है, जो उसका ध्यान करते हैं वो ईशान पद को प्राप्त करते हैं। वो जो अर्ध चतुर्थ मात्रा है वो सर्वदेव रूप अव्यक्त होकर आकाश में विचरती है, उसका वर्ण शुद्ध स्फटिक के समान है। जो उसका ध्यान करते हैं वे मुक्ति को प्राप्त होते हैं। मुनियों का उपदेश है कि इस अर्ध मात्रा की ही उपासना करनी चाहिए, क्योंकि उससे कर्म बंधन कट जाता है। इसी उत्तर मार्ग से देव पितर और ऋषि जाते हैं। यही पर पर प्रपर और परायण मार्ग है। बाल के अग्रभाग के समान सूक्ष्म रूप से हृदय में रहने वाले विश्वदेव रूप सुंदर और श्रेष्ठ ऐसे परमात्मा को जो ज्ञानी पुरुष अपने भीतर देखते हैं वही शांति को प्राप्त करते हैं, अन्य को वो प्राप्त नहीं हो सकती। क्रोध तृष्णा आदि हेतु समूह के मूल का त्याग करके तथा संचित कर्मों को बुद्धिपूर्वक रुद्र में स्थापित करने से रुद्र से एकता होती है। रुद्र ही स्थावत और पुराण पुरुष होते हैं। अपनी शक्ति तथा तप द्वारा सबके नियता है। अग्नि, वायु, जल, स्थल, व्योम में सब भस्म रूप हैं। ऐसे भगवान पशुपति की भस्म का जिसके अंग में स्पर्श नहीं हुआ वही भस्मवत है। इस प्रकार पशुपति की ब्रह्मा रूप भस्म पशु प्राणी के बंधन को काटने वाली है। जो रुद्र अग्नि और जल में है वे ही औषधियों और वनस्पतियों में भी प्रविष्ट हुए हैं। जिसने इस समस्त विश्व को उत्पन्न किया है उस अग्नि रूप रुद्र को नमस्कार है। जो रुद्र भगवान अग्नि औषधीय वन स्तुतियों में रह, रहते हैं तथा जो विश्व और सब भुवनों के सृजन करने वाले हैं उसको नमस्कार है। जो रुद्र जल से औषधियों से वनस्पतियों में हैं, जिन्होंने इस जगत को धारण किया हुआ है, जो रुद्र शिव शक्ति और सतरज तम तीन गुणों से पृथ्वी का संचालन कर रहे हैं, जिन्होंने नागों को अंतरिक्ष में धारण कर रखा है, उस रुद्र को नमस्कार है। रुद्र भगवान के प्रणव रूप मूर्ध की उपासना करने से अथर्व की उच्च स्थिति प्राप्त होती है। उपासना न करने से नीची स्थिति में रहना पड़ता है। सब देवों का सामूहिक रूप रुद्र भगवान का मस्तक ही है।
उसका प्राण और मन मस्तक का भक्षण करने वाला है। देवगण स्वयं पृथ्वी, आकाश अथवा स्वर्ग किसी की रक्षा करने में समर्थ नहीं है। सब कुछ रुद्र भगवान में ही समाया हुआ है। उनसे परे कुछ नहीं है, उनसे पूर्व कुछ नहीं है, उनसे भूतकाल में कुछ नहीं है और भविष्य काल में भी कुछ नहीं है। उनके सहस्त्र पद हैं और एक मस्तक है। वे सर्वभूतों में व्याप्त हैं। अक्षर ये काल की उत्पत्ति है और काल होने से वो व्यापक होते हैं। व्यापक और स्वायमान भगवान रुद्र के शयन करने पर सब प्राणियों का अंत हो जाता है। फिर उसके श्वास लेने से तम होता है, तम से जल होता है, जल को अपनी अंगुली में मथने से शिशिर चणु की ओश होता है और मथने से फैन और फैन से अंडा, अंडे से ब्रह्मा होता है, ब्रह्मा से वायु, वायु से ओंकार, ओंकार से सावित्री, सावित्री से गायत्री, गायत्री से लोगों की उत्पत्ति होती है। जब वे तप करते हैं तो सत्य होता है और फिर अमृत प्रवाह होता है। जो शाश्वत होता है वो परम तप है, जो कि जल, ज्योति, रस, अमृत, ब्रह्म, भू होता है। तो दोस्तों video बहुत बड़ा हो गया, आज के video पे इतना ही। इसके बाद नेक्स्ट video पे पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।